Hi Friends, आज मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे अपने सिस्टम में Blender को Download और इंस्टॉल कर सकते हैं बिल्कुल फ्री में। तो दोस्तों आपका स्वागत है Awesome Guide Channel में। दोस्तों Blender को Download करने के लिए आपको अपने सिस्टम में किसी भी ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। जैसे मैं यहाँ पे गूगल क्रोम को ओपन कर रहा हूँ और टाइप करना है Blender Download और इंटर कर देना है। आप देख सकते हैं Blender की official website आ चुकी है www.blender.org। आपको इस पर क्लिक कर देना है। आप Blender की Download पेज पे आ जाएंगे। आप यहाँ से अपना operating system चूज कर सकते हैं, जैसे विंडोज, मैकओएस, लिनक्स। इन तीनों operating system के लिए आप Blender को Download कर सकते हैं। बट मैं यहाँ पे आज विंडोज़ के लिए Blender को Download करूँगा। आप देख सकते हैं विंडोज़ के लिए दो ऑप्शन दिया हुआ है, एक Windows dot E X E file download करने के लिए और दूसरा Windows portable dot zip file को Download करने के लिए दिया हुआ है। तो मैं Windows dot E X E file को Download करूंगा। आप देख सकते हैं ऑटोमेटिक downloading start हो चुकी है Blender की। आप थ्री डॉट पे क्लिक करके डाउनलोड्स पे जाके देख सकते हैं। मैं इसे कैंसिल कर देता हूं दोस्तों, क्योंकि मेरे पास पहले से ही Blender Download है। मैं डेस्कटॉप पे आ चुका हूं अपने, जहां पे Blender मेरे पास पहले से ही Download है। मैं इसको इंस्टॉल करूंगा। आप देख सकते हैं welcome to the Blender setup wizard, next कर दूंगा। यहाँ पे बोल रहा है कि accept the terms in the licence agreement, जो इनके टर्म्स एंड कंडीशन है उन्हें ये एक्सेप्ट करने के लिए बोल रहा है। मैं एक्सेप्ट कर लूँगा और नेक्स्ट कर दूंगा। ये यहाँ पे कस्टम सेटअप, ये पूछ रहा है कि क्या आप Blender को Blender को सिर्फ अकेले इंस्टॉल करना चाहते हैं या लाइब्रेरी के साथ। तो मैं दोनों के साथ करना चाहता हूँ और नेक्स्ट कर दूंगा और फिर इंस्टॉल पे क्लिक कर दूंगा और इंस्टॉलिंग Blender चालू हो चुका है। और आप देख सकते हैं Blender की नई फाइल कॉपी हो रही है मेरे सिस्टम में सी ड्राइव में। मैं वेट करता हूँ कुछ देर के लिए जब तक कि Blender इंस्टॉल ना हो जाए पूरी तरीके से। दोस्तों आप देख सकते हैं हमारा Blender पूरी तरीके से कंप्लीट इंस्टॉल हो चुका है सिस्टम में। हम मैं इसे फिनिश कर देता हूँ।
दोस्तों मैं आपको बता दूं, Blender एक एनिमेशन मेकर सॉफ्टवेयर है जिसमें हम एनिमेशन क्रिएट कर सकते हैं। दोस्तों Blender को या तो हम Blender के जो ओरिजिनल सॉफ्टवेयर है उसके अंदर एनिमेशन बना सकते हैं या दूसरे सॉफ्टवेयर्स में यूज कर सकते हैं, जैसे ओपन सोर्स Video Editor में हम यूज कर सकते हैं। दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे Blender पूछ रहा है, लैंग्वेज इंग्लिश रहने देता हूँ मैं, शॉर्टकट जो है Blender ही रहने देता हूँ। सेलेक्ट विद लेफ्ट और राइट सब कुछ मैं डिफ़ॉल्ट ही रहने दे रहा हूँ। थीम पूछ रहा है, आप Blender की डार्क थीम रख सकते हैं या Blender लाइट थीम जैसे ये हो गया, या आप डीप ग्रे रख सकते हैं, वाइट रख सकते हैं पूरी तरीके से, बट मैं डार्क ही रख देता हूँ क्योंकि मुझे डार्क पसंद है और मैं नेक्स्ट कर दे कर देता हूँ। दोस्तों आप देख सकते हैं Blender यहाँ पे जनरल इंफॉर्मेशन है, general 2D animation, VFX, video editing, manual, Blender website create. तो मैं यहाँ पे ओपन कर लेता हूँ। आप देख सकते हैं ये आप यहाँ फाइल पे जाके न्यू पे जाके आप जैसे जनरल आप बनाना चाहते हैं, 2D करना चाहते हैं, VFX बनाना चाहते हैं, वीडियो एडिटिंग करना चाहते हैं, जो करना चाहते हैं आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। मैं यहाँ जनरल सेलेक्ट कर लेता हूँ और सेव कर लेता हूँ। जैसे यहाँ पे अनटाइटल ब्लेंड करके सेव फाइल पे ऐसे। तो दोस्तों अगली वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप Blender को शॉर्टकट और ओपन सोर्स Video Editor में यूज कर सकते हैं। जैसे मेरे पास ओपन सोर्स Video Editor है, कैसे उसमें आप सेटअप करेंगे। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें अगर आप पहली बार मेरे चैनल पे विजिट कर रहे हैं। दोस्तों अब मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।